हेलो दोस्तों, वेलकम टू मैं यूटूब चैनल, कुछ दिनों से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था, कुछ प्रॉब्लम होने की वज़ा से, तो चलिए आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं, फिलिप कार्ट, एक्सिस बैंक, रेट कार्ट के बारे में, आप इसके बार में बात करेंगे, और इसमें कितना इंट्रेस्ट रेट लगता है, ये भी आपको हम बताएंगे, और आप इसके पीछे की सचाई जांगर हैरान हो जाएंगे, तो चलिए वीडियो को करते हैं, स्टार्ट और वीडियो पसंद आया, तो लाइक कीजे और चैनल को सब्सक्रा आप एक्सिस बैंक के विबसाइट पर पढ़ सकते हैं, ये क्लियर लिखा हुआ है कि इसमें 500 रुपे एन्वल फीस लगता है, लेकिन दोस्तों आप एक तरीके से इसको फ्री करा सकते हैं, यानि कि अगर आपको एन्वल फीस नहीं देना है, तो एक उसका तरीका है कि अग सकते हैं, अगर आप इस क्रेट कार्ट से अगर आप दोलाख रुपे सालआना के दौरा, नहीं देना होगा, अगर आप इस क्रेट कार्ट से ATM के द्वारा अगर आप पैसा निकालते हैं कैस निकालते हैं तो आपको 25% का interest rate भी इसमें देना पड़ता है और दोस्तों इसमें जो finance charges लगते हैं वो 3.49% लगभग 3.5% के आसपास इसमें interest rate देखने को मिलता है और अगर आप limit से ज़्यादा पैसा spend करते हैं तो इसमें 3% का interest rate आपको देना होगा जो की compulsory है आपको 3% का interest rate देना ही होगा अगर आप ज़्यादा पैसा spend करते हैं इनके limit से ज़्यादा पैसा spend करते हैं तो तो इस flip card axis bank credit card में इस तरह के charges लगते हैं जो आपका annual fees है वहाँ पे 500 रुपया आपसे annual fees लिया जाता है लेकिन अगर आप 2 लाग spend कर देंगे तो free हो जाएगा lifetime free हो जाएगा इसमें कोई problem नहीं है और interest rate भी आपको देना होता है लेकिन एक बात इसमें अच्छी भी है कि इसमें आपको काफी सारा cashback भी देखनी को मिलता है जैसे online shopping है जैसे flip card, mantra, two put जैसी website और अगर आप online shopping करते हैं पैसा transfer करते हैं पैसा transaction करते हैं तो वहाँ पे आपको 5% का cashback instead देखनी को मिल जाएगा तो इस तरह का इस credit card में comment box में comment कर गए कि यह आप credit card बनवाना चाहते हैं कि नहीं तो चलिए मिलते हैं किसी अगली वीडियो में तब तक ले बहुत बहुत धन्यवाद